2007 में एक प्रयोग हुआ और सोशल इंजीनियरिंग का यह प्रयोग बेहद कामयाब हुआ। इस प्रयोग के भीतर एक नारा था और वो नारा था, हाथी नहीं गणेश है, ब्रह्मा विष्णु महेश है। साथ ही एक नारा और था, सर्जन हिताय सर्जन सुखाय। जी, मैं बात मायावती की कर रहा हूं। वो मायावती जो सूबे की चार बार मुख्यमंत्री रही, मगर क्या वही मायावती इस बार चुनावी रेस से uttar pradesh के भीतर बाहर हो चुकी है? यह सवाल वाकई में अपने आप में बड़ा है, क्योंकि यूपी के भीतर दलितों की सियासत का एक बड़ा नाम मायावती का रहा। इतिहास के पन्नों को पलटे और पन्नों को पलटने के साथ ही मायावती का अध्याय अपने आप में uttar pradesh में वो मील का पत्थर है जो किसी से छिपा नहीं। सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव हों या फिर बीजेपी के चाणक्य अमित शाह, जिनके दावे हैं कि लड़ाई सीधी और सीधी सपा की बीजेपी के साथ ही है। दरअसल इन बयानों के अपने मायने हैं। दोनों ही बड़ी पार्टियां मायावती को कम क्यों आंक रही हैं या फिर नजरअंदाज करने की कोशिश हो रही है? यह एक रणनीति का हिस्सा है। क्या रणनीति के तहत बीजेपी सपा दोनों ने मायावती को रेस से बाहर कर दिया? 2007 को याद कीजिए, इतिहास के पन्नों को पलटेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि 2007 में मायावती ने एक करिश्मा दोहराया था और एक फार्मूले के साथ इस करिश्मे को धरातल पर उतारा और ब्राह्मण नेताओं को पार्टी से जोड़ना शुरू किया। यानी कि दलित प्लस ब्राह्मण का वो फॉर्मूला। मायावती ने ब्राह्मणों को प्रमोट किया और टिकट भी बांटे। सोशल इंजीनियरिंग का 2007 के विधानसभा चुनाव में यह नारा गूंजा, सर्जन हिताय सर्जन सुखाय। भाइयों बहनों, uttar pradesh के भीतर वो पहला ऐसा सम्मेलन था, हाथी नहीं गणेश है, ब्रह्मा विष्णु महेश है, जहां एक नारे गूंजे। इतिहास के पन्नों को पलटें तो कई दिलचस्प किस्से मायावती के नाम लिखे हुए हैं। उन्नीस सौ तिरानवे का वो दौर विधानसभा चुनाव में बीएसपी और मायावती के लिए किस्मत को पलटने वाला साबित था। यही वो दौर था जब मायावती और बीएसपी दोनों की किस्मत पलटी थी। इस चुनाव में पहली बार सपा से गठबंधन किया और बीएसपी ने 70 सीटों के आसपास चुनाव जीते।
जहां तक मुझे याद है कि सतासठ सीटें जीतकर बीएसपी आई थी उस दौर में। बाद में उन्नीस सौ पचानवे में समाजवादी पार्टी के साथ गठबंधन तोड़ दिया और बीजेपी के साथ हाथ बढ़ा लिया, तब वो मुख्यमंत्री बनी। वो भी एक दौर था। उनका कार्यकाल महज चार महीने का था, चार महीने का। दूसरी बार उन्नीस सौ सत्तानवे, तीसरी बार दो हज़ार दो मायावती फिर मुख्यमंत्री बनी। उनकी पार्टी बीएसपी बीजेपी के साथ गठबंधन में चली। इसका नतीजा ही था कि बीएसपी पूर्ण बहुमत से जीत हासिल करके दिखाई दी। मायावती फिर मुख्यमंत्री बनी। दो हज़ार सात के दौर का जिक्र मैं इसलिए कर रहा हूं क्योंकि जिस तरह से स्प्रिंग काम करता है, मायावती के साथ भी यूं ही हुआ। स्प्रिंग की तरह दबते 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 जैसे ही मौका मिला चार गुना तेजी से उछाल। दो हज़ार सात के विधानसभा चुनाव में मिली जीत में एक फॉर्मूला जुड़ गया। वो फॉर्मूला एक बार फिर से दो हज़ार बाईस में मायावती दोहराने की कोशिश कर रही है, दलित प्लस ब्राह्मण। अब उसी पुराने फॉर्मूले को वो आजमा भी रही है। इसके पीछे का लॉजिक भी समझिए। दरअसल ब्राह्मण बीजेपी से नाराज बताए जा रहे हैं और बीजेपी इन्हीं ब्राह्मणों की नाराजगी को दूर करने की कोशिश भी कर रही है, मगर बीएसपी सुप्रीमो मायावती और उनके रणनीतिकार सतीश मिश्र दोनों को यह लगता है कि यही सही मौका है, दो हज़ार सात के फॉर्मूले को दोहराया जाए, क्योंकि यही ब्राह्मण सपा के पास जाने से गुरेज करेगा और यही बाईस प्रतिशत के आसपास अगर वोट बैंक हमारे साथ खड़ा हो जाए ब्राह्मण प्लस दलित का, और लगभग ये तीस फीसदी के आसपास बैठता है ब्राह्मण प्लस दलित। और माना यह भी जाता है कि uttar pradesh की सियासत में जिसने भी जंग जीतनी है वो तीस प्रतिशत के आसपास अगर फॉर्मूले के आधार पर वोट ले आता है तो सत्ता उसके नाम होती है। और इसी गणित को सुलझाते हुए मायावती ने यह तय किया कि ब्राह्मण प्लस दलित के वही पुराने फॉर्मूले को अपनाया जाए। तो क्या इसी फॉर्मूले के आधार पर बीजेपी भी असहज हो रही है? क्योंकि बीजेपी को इल्म है कि अगर ब्राह्मण छटका तो सत्ता का आशीर्वाद उसे नहीं मिलेगा। ऐसे में दोनों ही बातें समझ में आती हैं कि पहली ये कि मायावती को मुकाबले में माना ही ना जाए, या फिर सोच समझकर एक प्लान तहत, प्लान के तहत उनका नाम लेने से परहेज किया जा रहा है ताकि जनता को जताया जा सके कि मायावती तो मुकाबले में है ही नहीं। ऐसे में सवाल यह उठता है कि क्या मायावती वाकई में रेस से बाहर हो चुकी हैं, या फिर एक बार फिर से मायावती अपनी सोशल इंजीनियरिंग के जरिए सबके होश उड़ाने वाली है। लेकिन यह भी सच है कि मायावती का एक कैडर वोट बैंक है, चाहे वो मोदी नाम की सुनामी ही क्यों ना आई, लेकिन वो 16, 17, 18, 19% जो वोट बैंक है वो वोट बैंक हमेशा मायावती के साथ खड़ा रहा। तो भाइयों, आपको क्या लगता है, वाकई में मायावती रेस से बाहर है या फिर मायावती एक बार फिर से कमबैक करेंगी? आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, हम उसे कार्यक्रम में शामिल करने की भी कोशिश करेंगे। लेकिन इतना जरूर है कि मायावती को कम आंकना एक भूल साबित हो सकता है सभी राजनीतिक दलों के लिए। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।